क्या आपने कभी ऐसे चिमकदड को देखा है जो कि इतना cute होता है कि वो अपनी cuteness से आपको अपने पसमे कर सकता है और क्या आपने कभी ऐसे λोम्डी को देखा है जो कि छोटी होने के साथ साथ कि अपका उसे छोड़ने का मन ही नहीं करेगा तो आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए दुनिया के 10 ऐसे जानबरों के बारे में बताऊँगा जिनकी क्यूटनेस देखके आप भी दंग रह जाएंगे और इन जानबरों को आप अपने घर में भी पाल सकते हैं और इन ही 10 क्यूट एनिमल्स की लिस्ट में एक ऐसा बंदर भी है जिसका साइज सिर्फ आपके हाथ के बरावर ही होता है तो गैस वीडियो को इन तक जरूर देखना क्योंकि आज किस वीडियो में आप सभी को बहुत ज्यादा मज़े आने वाले हैं तो चलिए स्टार करते हैं हम अपनी आज की इस वीडियो को जिसमें नमर 10 पर है बेबी लामा गैस कभी भी आप स्ट्रेस फिल कर रहे हों तो आपको इस बेबी लामा से जरूर मिलना चाहिए ये सबसे बहतरीन पैट और सबसे क्यूट एनिमल है जिसे देखने के बाद आपका सारा स्ट्रेस खतम हो जाएगा पहले के समय में इसे पालतो पजू के रूप में लोगों के दोवारा उनके बोज़ा उठाने और उन के लिए पाला करते थे अभी जब आप इसे स्क्रीन पर देख रहे होंगे तो आपको लगी नहीं रहोगा कि इस क्यूट से जानवर से बोज़ा भी डुलवाये जा सकता है जैन्म की समय बेबी लामा का भजन 9 से 14 किलो के बीच में होता है और ये इतने इंटेलिजेंट होते हैं कि किसी भी काम को थोड़े समय में ही सीख लेते हैं और इसके अलाबा ये बहुती लोयल और सब के साथ घुल मिल जाने वाला जानवर है और इसे पालने के लिए आपको बहुती कम रख रखाव की जरूरत होती है लामा बहुती भाबुक जानवर होते हैं जो कि इंसानों के आवभाव को बहुत चल्दी समझ लेते हैं और अगर आप इन पर चिलाते हैं या इनको मारते हैं तो ये आपसे तुरंत ही दूर चले जाएंगे और हो सकता है कि बाद में ये आपके पास भी ना आएं और इसे बहुती कम इंसान होगे जो इस क्यूट से इंसान पर चिलाएंगे या इसे मारेंगे क्योंकि इस क्यूट से जानवर को देखने के बाद कौन ही इसे मारेगा नमर 9 पर है फिंगर मंकी गैज ये छोटा सा और क्यूट सा दिखने वाला जानवर एक मंकी है जिसे सायद आपने अब से पहले कभी नहीं देखा होगा इसका छोटा साइस होनी के बज़ा से इसे फिंगर मंकी या पोकेट मंकी भी बोला जाता है ये ना तो कभी गुसा करता है और ना ही किसी पर अटेक करता है और इसे पालना भी बहुती आसान है क्योंकि ये खाने में सिरुफ फल्फ्रूट सी खाना पसंद करते हैं इनका सबसे पसंदीदा फूट एपल और बनानाज है जितना जादा ये मंकी क्यूट है उतना ही जादा इस मंकी को खरीदने के प्राइस भी है इस फिंकर मंकी के एक जोडे की केमत पांच लाख रुपए से साथ लाख रुपए तक होती है नमर एट पर है बेबी तमंडुआ वीडियो में दिख रहे इस क्यूट से जानवर का नाम तमंडुआ है सेंट्रल और साथ अमिर्का के जंगलों और खास के खुले मैदानों में पाये जाने वाला ये जानवर एंटीटर फेमिली का मेंबर है आपको इनके बारे में एक बात जहनकर बहुत हैरानी होगी कि इनके पास खाना चवाने के लिए कोई भी धात नहीं होते है ये खाना खाने के लिए अपने सक्तिसाली कीचेट्स पर डिपेंड होते है और ये कच्चा या कोई ठोस खाना नहीं खाते है इनकी छोटी आँखें और गुलावी रंग का सरीव, उस पर काले रंग के बने पैटरंस दिखाई देते हैं, ये सभी चीजें इंसानों को इनकी तरफ खीचती हैं, और इसके पतले लंबे मुँ में लगभग 10 इंच लंबी जीव होती है, अगर आप इस जानवर को अपना प रहने के लिए अलग-अलग प्रकार के खाने की आवस्चेक्ता होती है, इस तमंडुआ को दुनिया भर में लोग अपना बनाने और पालने के लिए बेताब रहते हैं, नमर 7 पर है बेबी टाइगर, ये सुननने के बाद आप में से बहुत सारी लोग सोच रहे होंगे कि भ जादात बहुत जादा है, जिन में से कुछ सेलिबेटीज भी टाइगर्स को पालना बहुत जादा पसंद करते हैं, अलांकि टाइगर्स की देखवाल करना बहुत ही मुस्किल है, उन्हें सही ट्रेनिंग देना और उनके खान-पान का ध्यान रखना एक आम इंसान के लिए पूचिबल नहीं है, लेकिन ये बेबी टाइगर्स बहुत ही मासूम से दिखाई देते हैं, इन्हें ठेकने के बाद हर को यही बूल जाता है कि ये कितने जादा खतरनाक हो सकते हैं, एक बेबी टाइगर को सिर्फ दूध ही पलाये जाता है, जबकि ये पूरी तरह बड़ भी बोला जाता है, ये इतने प्यारे पालतू जानबर हैं कि क्रिस्टन बैली जैसे इन्हें पालना पसंद करते हैं, उन्होंने अपने सोसल मीडिया पर इस क्यूट बेबी सलॉट्स के साथ बहुत सारी वीडियोज पोस्ट की हैं, जिन्हें लोगों ने भी बहुत जादा पसंद किया, ये बहुत ही हाई मैंटेनेंस क्रियेचर हैं, आमतोर पर ये कीडे और पत्ते खाते हैं, इनके लिए बंद कमरे में रखना बहुत ही मुश्किल है, ये खुले में और पेड़ बोधों के ऊपर ही रहना पसंद करते हैं, नमर फाइब पर है पाइथन, इस अज प्रजातियां बहुती सुंदर और आकरसित होती हैं, जैसे बैल पाइथन, बोगा कंस्ट्रिक्टर, इन ठंडे खून वाले प्राणियों को आरम दायक रखने के लिए बड़े और गरम पिंजरे के आवसकता होती है, अलाकि कुछ दिल्सों में पाइथन को पालने पर प्र इसकंक नॉर्मली घर की बिल्लियों के आकारके होते हैं, ये 8-19 इंच यानि 20-48 सेंटीमेटर तक बड़े होते हैं, और इनका बजन लगबग 3-7 किलोग्राम तक होता है, ये छोटे जानबर USA, कनाडा, दचिड अमेरका और मैक्सिको में पाए जाते हैं, इनकी एक बिसेस् सद्बू छोड़ना शुरू कर देते हैं, लेकिन जब इने पाला जाता है, तो इनकी इन गरंतियों को हटवा दिया जाता है, जिसकी बज़ा से वो इस तुरगंद को नहीं छोड़ पाते, इसके अलाबा इनका बैबार इंसानों के प्रती बहुती सांथ होता है, आप जिस मेलनी सहरा रिकिस्तान और अरविक रिकिस्तान में पाई जाती है, जो कि क्यूट होने के साथ साथ बहुती कूल जानबर भी होता है, पैनिक फॉक्स फॉक्स की नसल की सबसे छोटी प्रदाती होती है, ये 14 साल तक जी सकते हैं, जो कि डौग की एज़ के बरावर है और इस अगर आप इसे देखोगे तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप इसे ना पालना चाहो क्योंकि ये इतना क्यूट होता है कि हर किसी इंसान को ये पसंद आई ही जाता है और इसकी सबसे खास बात होती है कि ये कुछ दूरी तक उड़ भी सकता है जो कि आप वीडियो में देखी पा रहे होंगे और लोगों को अपनी और और भी जादा अकरसित इनकी आखे करती है इनकी वीडियो इंटरनेट पर इतनी जादा वाइरल होती है जिन पर लाखो करोडों में ब्यूज होते हैं इनकी देखरे करना भी इजी है क्योंकि इन्हें खाने में फल फ्रूट्स ही पसं और अगर आपको इसे पालने का मौका मिले तो आप इसे अपने पास रखोगे या नहीं तो गैस फाइनली अब बात करते हैं नमबर वन के बारे में जिसका नाम है अंडरन वाइट बैट गैस ये चिमकादड़ दुनिया का सबसे क्यूर चिमकाद़ है जो की बाकी बैट भी का जाता है अभी आप इसे देख रहे हैं यही इसका मैक्सिममम साइज है लेकिन मेल बैट फीमेल बैट से थोड़ा बड़ा और भारी भी होता है और यह हैली कोह या पेड़ों के पत्तों के नीचे रहते हैं और उन्हें खाकर न्यूट्रिशन पाते हैं इसलिए इनके लिए टैंट मेकिंग बैट सब दियूज किया जाता है ज्यादा तर यह पत्तियों के नीचे ही अपने लाइफ बिताते हैं और यह बहुत ही कम देखने को मिलते हैं बहुत ही कम चांसे हैं कि यह किसी को देखने को मिलें तो गाइज आपको इन सभी क्यूट जानबरो में से तब से क्यूट जानबर कौन सा लगा और क्या आपने इन में से किसी भी जानबर को रियल लाइफ में देखा है यह मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताना तो गाइज आज के लिए वीडियो में बस इतना ही वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर द